दोस्तो पंचम पब्लिसर द्वारा हिंदी मीडिय में इस्टुडेंट्स के लिए इबुक यानी पीडियाफ नोट्स त्यार किये गए हैं जो कि आपके आने वाले सभी कम्टिट एग्जाम जैसे ससी बैयंक रेलवे पीएससी पूलिस टीशर एग्जाम के लिए काफी उसफ सफलता का सफर लंबा हो सकता है लेकिन उसका आना तय है इसलिए हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए गुड मॉनिक फ्रेंड्स वेल्कम टू ओनलाइन इस्टुड पॉइंट दोस्तो आज है 24 जनबरी और इस्टार्ट करते आज करने फैस चैनल को सब्स्राइब ज करते हैं दोस्तों आज हमारा पहला मात्मुड कोशन है प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाली में किस राश्टी स्मारक स्थल में नेता जी शुवाश्चेंदर बोस्त की याद में बनाया गये संग्रहलय का उधळण किया है तो देखे इसका बहुत इंबोडन कोशन है इसका क सब्सक्राइब जोड़ी चीज़ों को प्रशित किया गया है तो मोदी जी ने हाली में किस राश्टी स्मारक किस थल में नेता जी शुवाश्चेंदर बोस्त की याद में बनाया किस संग्रहलय को तुछन है हमारा अगला कोशन है रेटिंग एजनसी क्रिसिल की रिपोर्ट के मुताबित कौन सा राज 11.3 परसेंट की दर्श के साथ वित्वश्च दवर 1718 में राज्यों को विकास दर के मामले में टॉप पर रहा है तो यह रहा है दोस्तों बिहार ठीक है ऑप्सान ए तो रेटिंग एजनसी क्रिसिल की रिपोर्ट के मुताबित विहार वित्वश् परसेंट की दर के साथ राज्यों को विकास दर के मामले में टॉप पर रहा और जीडीपी के मामले में अंत्रप्रदेश और गुजरात दूसरे हम तीसरे स्थान पर ठीक है तो जीडीपी के मामले में अंत्रप्रदेश और गुजरात दूसरे हम तीसरे नमर पर है तो आप सीडी सी मरुस्तली करण से लड़ने के लिए सायुक्त राष्ट अभियान कॉन्फेंस आप पार्टीज के चौद्व में सत्रका आउजन किस देश में आउजित किया जाएगा तो यह किया जाएगा दोस्तों इंडिया में ठीक है भारत में देखें तो यू एन सीचीडी में मरुस्तली करण से लड़ने के लिए सायुक्त राष्ट अभि समय कॉन्फेंस आउप पार्टीज के चौद्व में सत्रका आउजन किया जाएगा इस सत्र में मरुस्तली करण तथा भूमी के निम्री करण के मुद्दे पर सर्चक की जाएगी ठीक है तो कहां पर आजित की तो यहागा 50% ठीक है ऑप्सन भी तिक तो सुप्रीम कोट ने मामले पर एक फैसला सुनाते हुए नियाइक अधिकारी पत के लिए सुनवाई और देखने में अगोता की बैद सीमा 50% है और हाली में नियाइक अधिकारी पत के लिए विकलांकता सम्मद्धितर ग्याज का त ठीक है तो 50 परसेंट आप याद रखिएगा भारत रत्रत सम्मानित को हाली में प्रथम शेख शौद अंतराष्टी पुरुषकार के लिए चुना गया है तो शेख सयद पुरुषकार के लिए चुना गया है यह अगला कोशन है दोस्तों कोशन नमर सीखते हैं किस देश ने राष्टी बैंक में सव रुपए सथीक मूल के भारती नोटों के इस्तेमाल पर रुतिमन लगा दिया है तो यह लगा दिया दोस्तों नेपाल ने ठीक है ओप्सने देश में सव रुपए सधीक मूल के भारती नोटों के इस्तेमाल पर रुपतिबन लगा दिया और नेपाली नाविर्गों को भारत के तरीक किसी अंध देश में दोजार रुपए 500 रुपए 200 रुपए के नोट ले जाने की और लाने की नहीं होगी ठीक है त्याद रखे के नेपाल में फ्रांस और किस देश ने एक नई मैत्री संधी आहेन पर अस्ताक्सर दिये हैं जिसका उद्देश एक दूसरे के बचाव और दोनों देशों के मित्रता बढ़ाना और दोनों देशों के नागरिकों के जीवनस्तर में सुधार करना है तो जर्मनी ठीक है ऑप्सन डी इस उ सब्सक्राइब के मतावित कच्चे तेल की माग के मामले में चीन को बचाड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्वादक देश बना है यह बन सकता है तो इंडिया ठीक भारत देख सो रिशार्च एमम कंसल्टेंसी फर्म वूड मैकेंजी की रिपोर्ट के मुत सब्सक्राइब कच्चे तेल की माग के मामले में भारत 2019 में चीन को बचाड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्वादक देश बन सकता है फिलाल इस मामले में अमेरिका पहले पाइदानप्री के पहले नमर पर अमेरिका है कि इस भारती विकेट कीपर पिछले साल पंद इगलेंड में सतक लगाने वाले पहले भारती विकेट की पर बने थे ठीक है याद रहिए गरिशा पंद आंदर परदेश के मुख्य मंत्री चंद्रवावु नाइडू का नुसार सामान निबर के आर्थी गुरूप से पिछड़े तपके को दिये गए 10% आरक्षण में कितने प्रिस्यत राज्य के कापू जाती के लोगों को दिया जाएगा तो दिया जाएगा 5% ठीक है उप्स अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का एंसर मैंने कोशन पूछा था सिंगापूर अंतराष्टी टेनिस महासंग का 25,000 डॉलर का महिला टूर्नामेंट किसने जीता है तो ऑप्सन देर के अंकीत रायना रस्मी कुमार प्रेणा बाबरी जिसका करेक्ट एंसर थ चलया रहता है थो में करने घरते हैं अब देख लें मातिया थहीं दो सब्यांत वार्व पोर क्मन वाली पहली भारती पुलिश भात पहली महीला भारती पोलिश मतंई बहने करें वीडियो लाइक करें काया चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों मिलते हैं शुर्य उक्साथ तब तक लिए आप ध्यान रखिए अपना सुस्तरी बेस्तरी मस्तरी आल दे वेस्ट जै हिन जै भारत